विरिन सक्सिना सर का बहुत-बहुत स्वागत है SNC तजर्वा में विरिन सक्सिना सर एंसडी से पास आउट है और काफी लंबी समय से टेलिविजन और फिर्म से जुड़े हुए है अभी सर की भीड आई है उसके लिए उसके लिए बहुत-बहुत मुबारक बात बाते में पताएं जिसमेर पता विचार है एक अच्छा सोच है एक अच्छी फिल्म है ये बात दुशिये है कि इस चल पाई दो नहीं और नहीं आरे लेकिन एक अच्छा सोच था और बहुत अप्रिशी also भीक हो इसके लिए सारह नुपस्त च्विन मुद्धे उठा रहे हैं जनरले हिंदे में पुरा वाइप आउट हो चोगा है मुद्धों पर काम करना तो उनको लेकर अनुपब सरकी में बहुत सारी चुनातिया होंगे कि वह कर रहे हैं उसी तरीके का उसने अपनी केसम का इक अपना सिनेमा तैयार किया है और वह थोड़ करना चाहिए तो उसकी संग में आगई है और वह वैसा ही करता है कोई बहुत कोस्ली सिनेमा नहीं है, कॉमर्शियल सिनेमा नहीं है, मिनिंग्फुल सिनेमा है, एक सब्जेक बेस्ट है, मतला है आप में तर एक एक रीजन है उसके पीछे लोग उसको पसंद कर सकते हैं और जिस तरीके के देश के हलाते हैं उनको देख करका तो यह लगता है बहुते लोग उसको पसंद कर रहे होंगे तो बहुते लोग उसको पसंद नहीं मी कर दे होंगे, और उसने कोई जूटने वोला, उसने एक मौस सच दिखाया है जो कि उस दौरान हुआ, और श्यू की पूरी शुरू से आप एंपी से तालुकात रखते हो फिर दिल्ली आए पहली बात मैं यूपी से हूं मत्रा से हूं मत्रा मैं में में राजा महिंद्र प्रदाप थे उनका सेक्रेटरी हो गया था को कि मुझे लगाता कि मत्रा मुझे छोड़ देनी चाहिए मैंने साइन्स में ग्रेजूशन किया उसके बाद मुझे लगा कि उस शेहर में रहकर कि कुछ नहीं किया जा सकता थोड़ा था एक्टिब था तो लोग मुझे पसंद करते थे मेरे गाने को लिखने को में पेंट करता था थोड़ा था परफॉर्म करता था परफॉर्म का मतला कोई वहां पर कोई थेटर तो था नहीं लेकिन एक बातचीत के दोरान भी एक बहुत सारी परफॉरमेंट सेज होती है तो वो सब होती थी है उसको लोग पसंद करते थे तो मेरे एक सीनियर थे अनिल चौधरी वो भी है मेरे सीनियर हैं यहीं बहुत बढ़ा नाम है उन्हों जोइन किया था तो मैं जब राजा महिन पर आपका सेक्रेट्री बन कर गया तो उनसे मिलने गया तो उन्होंने मुझे अपने प्ली में कास्ट कर लिया तर वहां से इसलतिला शुरू हो गया और मुझे लगा कि शादिया ही वो चीज थी जो मुझे करने थी है तो मैं उसको करने थी थीटर करूंगा लेकिन मुझे एक ताइम बात लगा कि नहीं यह साब करना जरूरू है क्योंकि आप कुछ चैनलाइज करना अपने आपको बड़ा जरूरी है यह बहुत सारा कुछ यहीं वेस्ट हो जाता है तो आपको थोड़ा था चैनलाइज करना चाहिए मैं करने के बाद मैं थेटर करने के बाद मैं थेटर ही करना चाहता था मैं यह नहीं आना चाहता था लेकिन जब एक किया तो पहले भी काम था लेकिन जब मैंने तमस की तो तमस करने के बाद मेरे बहु सरा काम आने लगा और मैंने वो नहीं किया मैं थोड़ा दिली रहा मुझ तुस प्रक्त बंब में होना चीज़ था, काफी साही लोगों ने मुझे इस बात के लिए डाटा भी, कि एक राइक काइम पर मैं दिल, बंबभी नहीं था, ठीक है, वो भी एक जिंदगी का गिस्टा होता है, वह सारे उत्राव चड़ाव होती है, फिर फाइनली वे, 88 के एं या फे थेटर, थेटर तो मैंने नहीं करना बंद कर दिया, अभी 30 साल बाद मेरी मेसेज ने प्ले लिखा था, जाना था रोशन पुरा, वो लिखती भी, एक्टरस भी है, तो वो मुझे करना पड़ा, डिरेक्ट भी किया, मैंने उसमें एक्ट भी किया, क्योंकि वह थोग या था वो तो पहुत पुरा था, और उसके बाद मेरे एक टैलिवीजन के लिए एक और प्ले किया था, उसी जीवपलों के लिए, तो उसमें थोग है बोलता, जीव थेटर के लिए किया था, गुडिया की शादी करके पूता, उसके अलबा मेंने ने किया, और मैं थेटर यहां पर मतलब बहुत कम लोग कर रहे हैं अच्छा थेटर अधरवाइस होने को तो बहुत सारे होता है लेकिन और एक सबाल उम्रगा भी होता है एक उम्र के बाद आपको लगता है कि अब बहुत सारे चीजें नहीं काने चाहिए। विए बहुत सारे टेलिविजन तो मैंने बिल्कुल ही बंद कर दिया कि छोदे पंदर साल हो गए अभी इतने साल लोग बाद मैंने एक अपूर का एक सीरियल जरूर किया था बाग्य लक्षमी करके वह भी एक एक एपिसूड था इसलिए कि अधर इसमें नहीं करता है वह ने एक ही बात है वैसे देखा जाए तो आप भी अब एक मेरे को तो एक पेंटर में भी एक्टर नजर आता है मुझे तो एक सिंगर में भी एक्टर नजर आता है मुझे तो एक सिंगर में भी एक्टर नजर आता है तो सारी इन सारी विदाओं में सारी चीजिए कॉमन है उसको आपको डिस्प्ले करने का तरीका थोड़ा सा अलाग अलाग है, पेंटिंग में वो दूसी तरीके से एक्ट करता है, सिंगिंग में सिंगर दूसी तरीके से एक्ट करता है, वो भी कहीं न कहीं अपने दिल की ही बात कहता है, दंसर भी अपनी तरीके से बात कहता है, एक समझ थोड़ी अलग है, मतलब छोटे शेहर वाली समझ है, आपको कहना चाहिए और ऐसा मेरा मानना है कि एक एक एक्टर के लिए छोटे शेहर की समझ का होना थोड़ा जरूरी है, ऐसा मुझे लगता है, मैं गलत भी हो सकता हूं, क्योंकि छोटा शेहर आपको बहुत जल्दी बहुत सारी छीजे सिखा देता है, बड़ा शेहर का ईक बहुत- मभड़ा बडपन होता है, और उस हमें आप जिंदगी की बहुत सारी बारी होसे छूट जाते हैं, आप शायद नहीं देख पाते हैं, तो दिख andar हैं, इसम्त đến पितना भी जानते हैं जानते हैं, इसम्त भी और एक relationship की समझ बड़ी अलग होती है इन बड़े शेरों में तो जैसे कि अब आप ही आए हैं तो मैंने कहा था कि आने से पहले फून करना जब कोई छोटा शेर ऐसा नहीं होता छोटा शेर को मालूम है कि महाँ जाओंगा कोई पूछने वाला नहीं हो प्यार महबत लगाओ अलग होता एक छोटी शेर का ऐसा मेरा मालना है सब्सक्राइब पूछते हैं आपकी वाईफ और आपकी मुलाकात कैसे हुई उन्हें आपको कौन सा किरेदार सबसे ज्यादा पसंद है मुलागात पैरे फर्स्ट मिटिक वो दधाल मेरे एक बहुत सीनर दोस्ते हैं उनकी बेटी थी और भूपाल में मेरे उनकी मुलाकात हुई थी मेरे जो सीनर दोस्ते उनकी डैथ हो गई तो हम दोनों की शादी हो गई उनकी छला भाई एक विष्णा कोष्ट वो खेली घर की सबसे बड़ी लड़की थी शादी हो गई और वो अच्छी एक्टर से बहुत अच्छे लिखती हैं उनकी फादर नवीन सागर बहुत जनरल इनको मेरा काम पसंद आता है और मेरी एक काम को बहुत अप्रिशेट करती है वो एक टेलिविजन पर एक सेरी लाया था शतरंज रमन कुमार की कंपनी उसको बनाती थी वड़ एक दोस्ते दीपक वो इसको डिलेक्त करती थी वो उनको बहुत पसंद था बागी सारे क काम क्या म parseeg एक एक्टर हूँ गिह कोषिश करता हूँ जो कि ऊपना जो बी काम करूं पूरी इमानदारी से करूँ वही एक्टर की जडवत होती है ज़रूर नहीं है कि आप करें वो फिल्म चले नचले यह सारी चीज़ें अलग हो सकती हैं लेकिन आपको जुम्मेदारी दी जाए वह आप अच्छी तरीके से करपाएं और इमांदारी से नेभालें यह एक एक्टर के लिए बहुत बड़ी बात होती है इसा मेरा मानना है। सवाल है कि आपका कोई ऐसा करदार्आ जो आपको याद हो और आपकाभे। ज़ु घर को याद रहे हैं हो। कहां ना का मैं थो एक्टर हूँ मैं तो हर काम अपना इमांदाली से करता हूँ लेकिन ठीक है। आप के सकते हैं कि तमस्ट नाम के सीजल था वो उसको अच्छे कामों में मनना जा सकता है बाकी मैं तो अपनी होगाम को अच्छे मानता हूँ क्योंकि ईमांदारी सीर्चाथ या तो मैं मने कर दूंगा लेकिन अगर करूंगा भी तो चाहें कितना भी छोटा हो वड़ा हो जो भी हो जैसा भी हो उसको इम अंदरी से करने की कोशिश करता हूँ इसमें पहले के टाइम में और आज के टाइम में कितना डिफरेंसिज हुआ है क्या आज इस्क्रिन पे लिए स्टूरी के अनुसार कास्टिंग होती है फिर स्टार्डम या सोचल मीरिया का इंफ्लूएंस बहुत ज्यादा बढ़ गया है अप्धारी चीजें अइसा तो नहीं है कि नए लुगों को नहीं रास्ते खले वो नए रास्ते खूल गये ओटी की वजल से फिल्मों की बएस history तुम नहीं खूलिये क्योंकि फिल्म में तो आप वो आपको होने का मतला होते हरे हैं और heroine होती है, वही एक actress होती है, बाग यह आप तो सिर्फ होती है कहानी को आगर चलाने के लिए, और आप हानी चलाते रहते हैं, आपकी मदद से कहानी चलती रहती है, that's all. Sir, ऐसा कभी हुआ कि आपको लगा हो कि acting media industry को छोड़ा छोड़ दूँ, relax? डाइज यह आप होती हिसके लावा कोई काम नहीं जानता, चै कि अटिञिए के लावा क्या आपकोंऐ है, क्या करते होती है přिस्तु कम डरेची है or क्या क्या बेरेकिश। आपना करता हूँ, नितना भी करता हूँ, हुष दर्घए रहनों आप सब्सक्राइब करने नहीं पाता है क्योंकि उस तरीकिका एक राइटिंग के लिए जो एक डिस्क्रिप्लिन चाहिए होता है वो मेरे में नहीं है मेरे वाइफ में हो एक साथ एक गंटे लगाता है और बैठ करके लिखती है और चूँकि वो एक राइडर की बेटी है उसके सिस्टम में में बोल सकता हूं तो मेरे एक दोस्त है अभी अनीश करके मैंने को कुछ सुनाया था तो वो शायद भी किसी को बेज रहे है जो कि कोई भरूसा नहीं करता है कि आज किसी पर बरूसा नहीं कर सकते कि क्या हो रहा है किया नहीं हो रहा है अपना कुछ rapid fire भी है कुछ सवाल कुछ सवाल है acting or writing उसमें आपको select करना है कि क्या आपको लोगर फेब्रेटलोς हैं आतो नहीं तो नहीं नहीं कि मेरी पर सकता हूँ जानता आ干 टो हुए कि मैं तौनाँ जाना करता हुं मैं गायता भी था अपना दो गया लिखता हुह भी लेखना बंदो गया पेंट भी करता हूं कुछ मुझे एंस्टुमेंट भी जाता हूं वक्त दरूरत पर और एक्ट भी करता हूं तो इस तरीए कि मुझे नहीं मालूं मैं कौन सी केडिगरी में आता हूं खुशते हैं शाद मैं आर्टिस्ट वाली केडिगरी में आता हूं ऐसा मुझे लिगता है टूटल D एकने प्रो डिर्कटर , दिरेक्टर ठीटर यूडर्ड ए अगलिए फिर्यूत्य प्रिटर , दिल्य और मुंबाई कि स अग्लिट में काम केसंदर्व में मुंबई और रहने के संदर्व में दिल्ली भूज்क है फेवरियेट्टर भाल सारी हैं жus Indra हर डिरेक्टर पसंद आता है जो कि आप पर ट्रस्ट करता है और आपके साथ एक्स्पेरिमेंट करना चाहता है अजब बहुत सारे डिरेक्टर हैसे होती है जो कि घर सही अपनी किताब तैयार करके आयोती है तैयार करके लाए होते हैं और वो आप पे थोप देते हैं कि इसको ऐसा करना है। ऐसा नहीं होता है। क्योंकि एक हम क्रेटिव फिल्ड में इसलिए बड़ा जरूरी है। कि हम सारी लोग मिलकर के किसी एक चीज को बढ़ा करें। एक आदमी एक डिरेक्टर जी फिल्म नहीं बनाता है। एक डिरेक्टर को एक्टर की जरूरत होती है। मुझिशन की जरूरत होती है। आर्ट डिरेक्टर की जरूरत होती है। डिरेक्टर की जरूरत होती है। एडिटर की जरूरत होती है। तो सारे लोग मिलकर के एक चीज बनाते हैं, तो ऐसे डिरेक्टर्स बहुत पसंद आते हैं मुझे, जो की ग्रो करना चाहते हैं, एक सिचुशन से बनी, उच्छक आगे हैं, मज़ा नहीं आए कि एक वार ऐसा भी करके देख लें, हाया चलो करके देखते हैं, तो वो लोग व फेवरेट सीरियल, जहां काम करने मज़ा है हो, बहुत सारी लिवर्टी मिली हो, तामस था, और लेक टनन के साथ एक सीरियल किया था, हमने दिल दरिया, जिसमा जो पहली बार शारुक खान साब ने एक्ट किया था, पहला था उनका, और मैं उनके फादर बना था, उसके ले मालूम तो है तो मैं करो ना, तो वो इतनी लिवर्टी देते थे कि वो लाइन्स जो लिख्यों ही हैं, वो कोई कंडिशनिंग नहीं है, वो आपके दिल से आनी चाहिए, मतलब एक परफोर्मेंस के लिए बड़े जरूरी होती है, अगर आप पढ़ी हुई लाइन्स बोलने तो वो हमेशा बाहरी चीज रहेगी, एक एक्स्टरनल होगी है, और अगर वो आपने दिल से निकल रही है, तो वो आपकी अपनी होगी है, तो कोशेश यह होनी से यह कि जो भी स्क्रिप्ट हो आपकी अपनी होगी. Sir, ट्रावलिंग या फिर स्टेइंग अठ होम? मैं एक ट्रावलिंग बहुत पसंद करता था, आज कर स्टेइंग को बहुत एंजोई करता हूँ. Sir, Storytelling and Politics या Storytelling with Money Power. Storytelling with? Politics. और? Storytelling with Money Power. Money Power means कभी-कभी होता है कि चलो, अगर जो एक आइडियोलोजी है, तिंक रहता है, उससे विए कंप्रमाइज करके चलो, थोड़ी पैसे अच्छे मिल रहे हैं, तो कर लेता हूँ. Celebrity है, यह है, बड़े नाम है, तो परड़े वगिरा अच्छे है, और एक है कि नहीं यार, एक आइडियोलोजी है कि नहीं आइड़ी प्रड़ी करना परता है, आपको जंदा रहना के लिए बहुत कुछ करना परता है, बहुत से काम हैं, मैंने तो अपने जंदगी एंबहुत सार इतने बुरे काम की हैं, जोकि मुझे नहीं करने चाहिए थे, और वह दोस्ती में भी किये और मेरा अपना मानना यह कि जायतर मेरे दोस्तों ने मुझे अच्छा काम नहीं दिया, जो कि बहुत बड़ बड़े नाम में उनका नाम नहीं लेना चाहता हूँ, और दूसरों ना अच्छा काम दिया, तो यह भी होता है, लेकिन आपको, हम तो बहुत गरीब घर्च के थे, और तो फादर स्टैनों हमने तो पैसे देखे ही नहीं थे उस तरीके से, और मैं तो 14 साल का था मेरे फादर की डैथ होगी थे, तो मैं उस तरीके की बहुत अगलीफेत नहीं थी, तो पैसा भी एक बहुत जरूरी चीज़ थी, और अभी भी जैसा कि अभी भी, मैं कितने काम चोड़ता हूँ मेरे बहुत साइद दोस बड़े नहराज होती है कि तुमने ये काम छोड़ दिया, इतने पैसे का, मैं कहता हूँ मुझे बहुत ज्यादा पैसे की जरूद भी नहीं है, जितना है काफी है, और जिंदगी आराम से गुजरती रहे, शांती से गुजर जाए और क्या चाहिए है, क खुश है, वो उसका पैसा, उसका मेरा पैसा, अपना पूरे घर का, भी तुम अपने बाद रखो, पता नहीं कब तुमारे काम है, सर, अभी के टाइम पे जो एक्टिंग हूरी है, मतलब की जो नेपोटिस्म का चल रहा है, उसके बारे में आप क्या बोल सकते हैं, क्योंकि एक्टिंग पर तो बहुत नेपोटिस्म नहीं चला, लेकिन बड़ी कॉमर्शिल फिल्मों में तो चलता है, क्योंकि जो आदमी 100 क करोड, 1500 करोड, 75 करोड अगर पैसा लगा रहा हुता है, तो वो भी इस बात का ख्याल लगता है कि उसकी फिल्म चला है, उसकी फिल्म का पैसा वापस आए, और उसके वापस लाने के लिए कास्टिंग को, कास्टिंग बाका यदि एक बहुत बड़ा काम होता है, कि मैंने फ बहुत ऐसे थारे भी डीजन्स होते हैं, लेकिन OTT के आने से बहुत फर्क पड़ा है, OTT के आने से कुछ नुक्सान भी हो है, नुक्सान तो यह गोया है कि OTT भी अभी दीर से कुछ लोग उसको हिंदुस्तान के टेलिविजिन की तरह बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि एताने देले नहीं होना चाहिए, एक फाइदा उताना चाहिए, उन को और वह इस वात का फाइदा उताना बहुत वाता हैके, खुप सारि गालिया भंको क्योंकि भू कोई ऽतरीके का कोई सेंसर नहीं है, बहुत वहार का है तो आप उसका फाइदा उतानी है, लेकिन Οटinary IT अगर आप देखें ओटिटी की बात हुई है तो अगर घुमा फेरा के देखा जाए तो वह क्राइम बेस्टी है अगर जब की और भी जॉनर है लेकिन वह उसके उपर ही सेंट्रलाइस क्यों हो गया है ऐसा तो नहीं है लेकिन आप जिकाते वो थोड़ा सा कंपरिक्टीश ज़्यादा है क्योंकि वो अभी बहार की फिल्मों के इंफ्रेंस में बन रहे हैं, बहुत सारे ऐसे काम हैं, जो कि बहुत हिंदुस्तानी हैं, बहुत जैते कि वो, मैं भूल गया हूं उसका नाम, पंचायत जो है, वो पढ़े लगे लगे हैं, आई आई टी पास्डाउट ड़के हैं, वो समझ है, वो सब को छोड़के बना रहे हैं, अभी उसको देखा गया है सार, लोगों ने इसको देखा, और लोगों ने एक स्टार प्यादा कर दिया, उठले लगे कि वासे भी कितना सारा काम है, ऐसा नहीं है, बहुते लोग ऐसा सोचते हैं, लेकिन बहुते लोग थोड़ अच्छा काम होना चीज़, गुंजाइशे आपको एक फिक्स पैसा मिलता है, आपका तो को रुक्सान हो नहीं रहा प्रोडूसर का, प्रोडूसर को तो फायदी हो रहा है, इतना पैसा है, इतने पैसे मैं आप बना करके दीजिए, उनका आदी बैठता है, इतना है, इतने परसेंटेज आपको आपको प्रोफिट मिलेगा, तो आप अच्छा बनाई है ना, इसको, अभी एक और सवाल कि, अभी सर अभी आप क्या कौन सा बुक पढ़ रहे हो या फिर क्या चल रहा है अभी, पढ़ता काफी हो लेकिन अभी दो-तीन महीने सा थोड़ी मेरी पढ़ा मुझे वो भी बहुत बुरा लगता है कोई मेरी किताब लेगा और वापस नहीं आई, मुझे वो भी उसकी बड़ी दखलीफ होती है, कुछ किताबे तो ऐसी होती है, जो कि आप इसी लिए होती है कि आपने पढ़ी और आपको दे दी, और आप से कहा कि आप इसको किसी आपको बहुत इंस्पायर करें हिंदी इंग्लेश कोई भी लैंग्वेश के मैं थोड़ा था नॉन फिक्षिन ज्यादा पसंद करता हूं तो वह पढ़ता हूं को कहानिया तो आपको कहीं भी परने को मिल जाती है और कहानिया तो यह भी अपने आप में कहानी है कि आप आये हूं और हम बेठी हूं अभी इसको अपन डवलप करना चाहें तो बड़ी आसानी से एक आदे घंटे की एक कहानी इस पर अपन तरियार कर सकते हैं तो कोई से नहीं है बहुत साथ और परानी लोगों को पढ़ता हूं पराने लोग सब्सक्राइब कर दोड़ रहते तो मैं उनके साथ थेटर में कर रहा था तो आप आप से मिला था मैं आप से मिला था में यहीं रहते हां यहीं बे अंधेली चारवंकला में रहता हमने तरुड स difक्राइब कर सबसाएं उनका तो मैं उनके साह कर 밖에 इस नहींने सांगे वर मैं नहीं में जाश्क्राइब være देर ज्यने हैं अब अब मैं बोलता हूँ कि मेरे दरका मैंने इंट्रव्यू लिया है